अस्सलाम वालेकुम। आज जो एम्पलीफायर मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो बहुत ही बहुत ही पावरफुल है, एक्सट्रीमली पावरफुल है। टोटल इसकी जो पावर है ऑलमोस्ट कोई ट्वेल्व हंड्रेड वाट्स है, three hundred plus three hundred watt और सिक्स हंड्रेड वाट का वूफर है। लेफ़्ट राइट थ्री हंड्रेड वाट का है पर चैनल और जो सब वूफर है वो सिक्स हंड्रेड वाट का है। तो इसकी अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, लेकिन ये आपको एक्सपीरियंस कराने के लिए मैंने इसको दोबारा पैक किया। तो इसको जो है मैं अनबॉक्स कर लेता हूँ। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल बेसिकली ये अली एक्सप्रेस से मंगवाया था मैंने, और स्पीड एफ कोरियर जो है उन्होंने डिलीवर किया है यहाँ पे मेरे पास। तो मैं इसको अनबॉक्स कर लूँ। ओके जी, सो अच्छा, इसको अनबॉक्स करने से पहले मैं आपको बता दूँ, इसमें जो मेन आईसी एम्पलीफायर की लगी हुई वो T P A three two double five है, जो एक बहुत ही वेल नोन और ultra H D high definition sound के लिए जो है जानी जाती है। बहुत प्रो इक्विपमेंट्स में वो यूज़ होती है, बहुत ही पावरफुल आईसी है। तो उस बेस के ऊपर, उस आईसी के बेस के ऊपर जो ये एम्पलीफायर डिज़ाइन हुआ हुआ है। तो इसको ये देखें, ये ऊपर ब्रांडिंग भी है, Wuzhi audio Z K A S twenty one P, ये इसका मॉडल नंबर है। और बॉक्स के ऊपर एज सच कुछ भी नहीं लिखा हुआ, बस सिंपल सा बॉक्स है। अब इसको जब हम ओपन करेंगे तो इस तरह के ये ऊपर प्रोटेक्टिव फोम भी रखा हुआ है और ये इसके अंदर वॉल्यूम कंट्रोलर्स थे वो मैंने ऑलरेडी निकाले हुए हैं। ये आपके सामने है, मल्टीपल जो है वॉल्यूम्स हैं। इनकी क्वालिटी बहुत ही आउटस्टैंडिंग है, बहुत आउट क्लास है। वायर बहुत ठीक ठाक, इनका अच्छा गेज है, बहुत थिकनेस है। और ये आपके सामने जी ये बोर्ड आ गया है। एक मिनट मैं आपको ये बोर्ड निकाल के दिखा दूँ। ये बोर्ड है, बहुत ही हाई क्वालिटी का है। मैं ऑलरेडी चेक कर चुका हूँ इसका साउंड, और तो इस वजह से मैं आपको रिव्यू से पहले ही मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बहुत ही आउट क्लास का इसका साउंड है, बहुत पावरफुल है, एक्सट्रीमली पावरफुल है। तो ये एक नॉर्मल होम थिएटर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा है। अगर किसी को बहुत हाई फाई साउंड चाहिए, बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साउंड चाहिए, तो ये आपको बोर्ड जो है मैं आपको सजेस्ट करूँगा। ओके, इसका हम डिटेल रिव्यू तो नहीं कर रहे, जस्ट एक ओवरव्यू लेंगे, आ, क्योंकि मुझे एक अपने क्लाइंट के लिए जो है, क्लाइंट के दोस्त के लिए एक होम थिएटर बनाना था, बहुत पावरफुल सा। तो है भी ये बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल बोर्ड जो है ऑलमोस्ट कोई एक महीना पहले रिलीज़ हुआ है। तो मैं चाह रहा था कि ये वाला बोर्ड यूज़ करूं, और अब बोर्ड आ ही चुका है तो मैं आपको क्यों ना इसका जो है सजेशन भी दे दूं चेक करके, और जो है बता भी दूं इस बारे में कि अगर अगर कोई भी इंटरेस्टेड है तो वो ले सकता है। मैं कोशिश करूँगा इसको जो है एक दो यूनिट्स या मल्टीपल यूनिट्स जो भी अवेलेबिलिटी होगी कम प्राइस में मैं इसको अवेलेबल करूँ स्टोर के ऊपर। तो अगर जस्ट इन केस नहीं भी होता, क्योंकि काफ़ी एक्सपेंसिव बोर्ड है, अभी भी मैंने इसको परचेज़ किया है तो तकरीबन कोई चौबीस साढ़े चौबीस हज़ार रुपये का ये मुझे मिला है पाकिस्तान में। I don't know आप कहाँ से देख रहे हैं, तो डॉलर की प्राइस के हिसाब से आपको ये अली एक्सप्रेस से मिल जाएगा। मैंने वहाँ से मंगवाया, तो डिलीवरी जो थी इसकी ऑलमोस्ट कोई एक हफ़्ते में मुझे ये डिलीवर हो गया था। मैंने लेट सपोज़ तीन तारीख को मैंने ये जो है ऑर्डर किया था तो तकरीबन एट या नाइन्थ ऑफ़ द मंथ ये जो मुझे रिसीव हो गया था छः सात दिनों के अंदर ही। तो <clears throat> सबसे पहले जो है इसका ओवरव्यू ले लेते हैं। ये फ़र्स्ट वाला जहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जो है ये यहाँ पे हम ऐसा पोटेंशियोमीटर लगा सकते हैं, वो मास्टर वॉल्यूम जो है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अच्छा मास्टर वॉल्यूम जो है इसका वो मैं आपको दिखा दूँ। ये वाला जो है ये इसका मास्टर वॉल्यूम है। इसमें ये जो वॉल्यूम कंट्रोलर है इसमें बटन भी दिया हुआ है, प्ले पॉज कर सकते हैं, नेक्स्ट कर सकते हैं, पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो मल्टीपल जो है ना इनपुट्स दिए हुए हैं इसमें वॉल्यूम में। उसके साथ जो है यहाँ पे यहाँ पे जो लेफ़्ट राइट जो आपका चैनल है उसका बेस कंट्रोलर यहाँ पे कनेक्ट होता है, यहाँ पे ट्रेबल कंट्रोलर कनेक्ट होता है और उसके साथ में ही जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सब वूफर जो आप लगाएंगे वो उसका मास्टर वॉल्यूम है और लेफ़्ट साइड पे जो उसकी फ्रिक्वेंसी कंट्रोल दिया हुआ है। जहाँ तक फ़ीचर्स की बात है तो ये बोर्ड जो है बहुत ही फीचर रिच है, बहुत ही। ऐसा बोर्ड मैंने तो एटलीस्ट अभी तक नहीं देखा। डी आई वाई मुझे एक अरसा हो गया होम थिएटर्स बनाते हुए, लेकिन ये जो है बोर्ड नेक्स्ट लेवल का है। अगर आपके पास बजट है तो गो फॉर इट। अच्छा जी, अब इसके बाद जो है यहाँ पे ये इनपुट्स दिए हुए हैं, ऑडियो आउट इनपुट। इसके ऊपर अगर आपने माइक्रोफोन ऐड करना है तो वो भी ऐड कर सकते हैं, या जैसे ये इसके अंदर बिल्ट इन Bluetooth दिया हुआ है 5.1 है। अगर आपको दूसरा कोई मॉड्यूल लगाना है तो यहाँ पे आप इनपुट दे सकते हैं, कुछ थोड़ी बहुत ये रजिस्टर्स वगैरह रिमूव करनी पड़ेंगी। अच्छा जी, और इसके अलावा ये देखिए इनपुट वाली जो सेक्शन है यहाँ पे ये आईसीज लगी हुई हैं जिसके ऑपरेशन एम्पलीफायर्स लगे हुए हैं, जिनके बिहाफ पे इन्होंने जो है टोन कंट्रोलर और ये frequency controller each and everything यहाँ से डिज़ाइन किया हुआ है। जहाँ तक कंपोनेंट्स की बात है तो बहुत बहुत ही आउट क्लास क्वालिटी के लगे हुए हैं। ये अभी तक मैंने तो किसी बोर्ड दूसरे में नहीं देखे इस क्वालिटी के जो है कंपोनेंट्स लगे हुए हों। टॉप पे जो है पंखा लगा हुआ है, फ़ैन लगा हुआ है, इसकी जो हीट है उसको एग्जॉस्ट करने के लिए। नीचे जो है आप देखेंगे यहाँ पे इसके नीचे मेन आईसीज लगी हुई हैं दो, T P A three two double five जो कि एक three hundred watt plus three hundred watt की आईसी है लेफ़्ट राइट के लिए, और सिक्स हंड्रेड वाट के लिए सब वूफर ड्राइव करने के लिए P P P B T L mode में एक सिंगल डेडिकेटेड आईसी लगी हुई, तो उसके ऊपर हीट सिंक भी काफ़ी बड़ी दी हुई है, तो ये हीट एग्जॉस्ट करती है क्योंकि लोड अच्छा खासा है इसके ऊपर, तो ऑब्वियसली हीट तो होगा। क्लास डी है, बहुत कम हीट होता है लेकिन स्टिल होता है। ये फ़ैन जो है ऑटोमेटिक नहीं है, ये बस चलता ही रहता है, टेम्परेचर कंट्रोल नहीं है, ये बस आ, मतलब प्ले पोजीशन में ही रहता है। यहाँ पे इसके लेफ़्ट साइड पे देखेंगे तो ये पावर कैपेसिटर लगे हुए हैं, decoupling capacitor sixty three volts and thousand microfarad, तो ये पैरेलल में लगे हुए हैं, थ्री थाउजेंड माइक्रोफैराड एक आईसी के लिए और थ्री थाउजेंड माइक्रोफैराड दूसरी आईसी के लिए। मेरे हिसाब से ये कम है, एटलीस्ट टेन थाउजेंड माइक्रोफैराड होना चाहिए था। तो अगर आपके पास ये बोर्ड है तो इसके साथ नीचे जो है आप यहाँ पे पैरेलल में और कैपेसिटर लगा लें या टेन थाउजेंड माइक्रोफैराड का एक दो कैपेसिटर ऐड कर लें या वट जैसे आपको अच्छा लगे। अच्छा जी, उसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पे देखें ये इंडक्टर्स लगे हुए हैं, और इनके जो कॉन्फ़िगरेशन है वो फोर ओम्स के हिसाब से की गई है यहाँ पे। इंडक्टर्स की क्वालिटी जो है बहुत ही आउट क्लास है, बहुत आउट क्लास है। यहाँ पे नीचे इस कैपेसिटर देखेंगे, ये भी बहुत आउट क्लास लगे हुए हैं। अच्छा जी, यहाँ पे ये जो आउटपुट में, ये आउटपुट के जो कनेक्टर्स हैं, ये आई होप कि आपको नज़र आ रहा होगा। बहुत ही हैवी, बहुत ही हैवी स्ट्रिप लगी हुई है, क्योंकि क्योंकि लोड इस पर बहुत ज़्यादा आउटपुट का आपने ऑब्वियसली यूज़ करने हैं बड़े स्पीकर्स, तो ये मेल्ट ना हो, इस वजह से बहुत ही हाई फाई क्वालिटी के जो है आपके कनेक्टर्स दिए हुए हैं। उसके आप लेफ़्ट साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे ये यूएसबी लगा हुआ है, इसको आप एज ए साउंड कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं डिजिटल इनपुट के लिए, और दूसरा आपका जो साउंड ट्रैक्स वगैरह हैं वो इसके ज़रिए प्ले कर सकते हैं। अच्छा, इसको ब्राउज़ कैसे करना है, इसकी जो एप्लीकेशन है Wuzhi Audio की, वो मैंने यूज़ की हुई है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग है as compare to other companies. जितने भी बोर्ड मैन्युफैक्चरर हैं उन उनके मुकाबले में इनकी ऐप बहुत अच्छी है। तो वहाँ से आप जो है यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड लगाएं या यूएसबी लगाएं तो उसको आप ऐप में ब्राउज़ कर सकते हैं। उसके साथ ही यहाँ पे देखेंगे जी ये ऑक्स इनपुट दिया हुआ है एनालॉग इनपुट के लिए, और साथ में ये Bluetooth दिया हुआ है। Bluetooth के आईसी जो मेन है वो 5.1 है वर्जन जो है Bluetooth का। यहाँ पे एक्सटर्नल एंटीना का भी ऑप्शन दिया हुआ है, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। एंड uh, दूसरा यहाँ पे ये कनेक्टर आपको नज़र आ रहा होगा एडिशनल, अगर आपने एक सब वूफर अगर आपको कम लग रहा है तो और दूसरा सब वूफर आपने लगाना चाह रहे हैं तो ये आउटपुट दिया हुआ है, ये आउटपुट दिया हुआ है, प्री आउटपुट दिया हुआ है सब वूफर के लिए। लो पास जो है फ़िल्टर एक्टिवेटेड है ऑलरेडी, तो आपको अगर दूसरा है कोई सर्किट लगा रहे हैं इसके साथ एडिशनल वूफर ड्राइव करने के लिए, तो आपको ना तो क्रॉसओवर लगाने की ज़रूरत है ना एक्टिव लो पास फिल्टर लगाने की ज़रूरत है, जस्ट प्लग एंड प्ले है। इसमें आपको फुल रेंज आउटपुट नहीं मिलेगी, जस्ट आपके सब वूफर के लिए बस। ओके जी, तो अच्छा यहाँ ये देखेंगे राइट साइड पे जो है डीसी जैक दिया हुआ है और पावर इनपुट के लिए, और साथ में कनेक्टर भी दिया हुआ है, तो आपकी मर्ज़ी है जो भी यूज़ करना हो। यूज़ पावर की जहाँ तक बात है तो इसको जो है आप 18 वोल्ट से लेके 53 वोल्ट तक जो है आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन रिकमेंडेड जो है वो 48 वोल्ट्स है। जो आईसी मैन्युफैक्चरर है जो मैक्सिमम सपोर्ट करती है आईसी, तो उनके डेटा शीट के हिसाब से 48 वोल्ट तक जो है आप यूज़ कर सकते हैं इसमें। और 48 वोल्ट, और जहाँ तक एम्पेयर की बात है तो मिनिमम मिनिमम अगर आपको फुल पोटेंशियल इसका चाहिए तो आपको कम अज़ कम जो है 20 से 25 एम्पेयर 48 वोल्ट की पावर सप्लाई आपको यूज़ करनी पड़ेगी। ट्रांसफार्मर वाली सप्लाई जो है वो रिकमेंडेड नहीं है, एस एम पी एस यूज़ करें अच्छी आउटपुट के लिए। अच्छा, जो मैं इसके साथ यूज़ कर रहा हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये वाली पावर सप्लाई जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, होम थिएटर एक बना रहा हूँ, उसमें उसकी वीडियो भी मैं अपलोड कर दूँगा। ये इसकी स्पेक्स हैं, 48 वोल्ट और four forty one point three ampere. तो ये अगर मैं चाहूँ तो ये इसका साइज़ देखें, ये सर्किट से भी तीन गुना बड़ी है। तो इस आईसी, ये बेसिकली रेक्टिफायर पावर सप्लाई है, ये डीसी पे भी ऑपरेट होती है, इनपुट डीसी वोल्टेज पे और एसी वोल्टेज पे भी। तो इसके ऊपर तो मैं दो सर्किट या तीन सर्किट इजीली इसमें ड्राइव कर सकता हूँ। तो ओवरव्यू तो हमारा ऑलमोस्ट हो चुका है। इसकी मैं बैक साइड पे आपको दिखा दूँ। बैक साइड पे ये देखेंगे, ये सारा इन्होंने ब्रांडिंग भी की हुई है, Wuzhi Audio की मॉडल भी लिखा हुआ है और बहुत बहुत ही शानदार जो है ना बोर्ड ये डिज़ाइन हुआ हुआ है। ये देखिए, ये स्टेरियो सेक्शन दिया हुआ है, ये वॉल्यूम कंट्रोलर की मार्किंग की हुई है, यहाँ पे सब वूफर कंट्रोलर है, सब वूफर आउटपुट ये आपको नज़र आ रहा होगा, माइक्रोफोन इनपुट कर सकते हैं और ये आउटपुट की ब्रांडिंग जो है यहाँ पे ये देखें, ये नीचे मार्किंग की हुई है। तो ओवरऑल ये बहुत ही बहुत एक्सीलेंट जो है ना ये बोर्ड है। मेरी तरफ से ये हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है अगर आपका बजट है और इजीली आप इसके ऊपर जहाँ तक वूफर ड्राइव करने की बात है तो 12 इंच से लेके 15 इंच, इवन के 18 इंच का वूफर भी आप इसके ऊपर ड्राइव कर सकते हैं। आ, बस कोशिश आपने ये करनी है कि इसके ऊपर जो वूफर आप ड्राइव करें वो दो से चार ओम्स के बीच में होना चाहिए, दो ओम से नीचे ना हो, चार ओम से ऊपर ना हो, सो दैट आपको मैक्सिमम परफॉर्मेंस मिले। और 600 वाट का ये आउटपुट डेफिनेटली है, क्योंकि मैंने इसके ऊपर ट्राई किए हैं दो तीन सब वूफर्स, तो कोई इशू ही नहीं था इसको ड्राइव करने में। बस आपने इसको पावर सप्लाई जो है ना वो ठीक ठाक स्ट्रॉन्ग देनी है, पावर सप्लाई में कंजूसी नहीं करनी। और जहाँ पे लेफ़्ट राइट चैनल्स हैं उसके लिए आप इजीली इजीली आठ से दस इंच के तीन से चार वूफर आप फुल रेंज में ड्राइव कर सकते हैं। फुल रेंज स्पीकर यूज़ करें, मिड वूफर मिड वूफर वैसे रिकमेंडेड है वो आप यूज़ करें, क्योंकि सब वूफर आपने ऑलरेडी इसके साथ जो है वो ड्राइव करना है। तो आपका सब फ्रिक्वेंसी, मिड फ्रिक्वेंसी और हाई फ्रिक्वेंसी ट्रेबल के लिए बहुत अच्छे ट्वीटर्स यूज़ कर लें, बहुत बहुत ही आउटस्टैंडिंग आपको इसका जो है साउंड मिलेगा। अच्छा जी, अच्छा ये मैं आपको दिखा दूँ, इसका जस्ट ओवरव्यू दे देता हूँ। ये मैंने एक डिज़ाइन किया हुआ है, बनाया हुआ है, इसके लिए पूरा एम्पलीफायर बॉडी है, इंक्लोजर है, तो इसमें मैं इंस्टॉल करके आपको इसका साउंड टेस्ट भी करा दूंगा और जो है इसकी जो अलग से बनाने की वीडियो भी मैं अपलोड कर दूंगा, तो वो आप अपने जो है ना आप हमारे वीडियो सेक्शन में जो है चेक कर सकते हैं इसकी मेकिंग का। तो इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं और प्राइसिंग ऑलरेडी मैंने आपको बता दी है और दैट्स इट।
ओके जी, सो साउंड टेस्ट हमने कर लिया है एम्पलीफायर का। एज़ you have seen के तकरीबन दस वूफर ये चला रहा था, चार वूफ चार लेफ़्ट साइड पे, चार राइट साइड पे और दो जो है डीवीसी वूफर्स थे। ठीक ठाक इसके ऊपर लोड था, तो मुझे लग रहा था जिस हिसाब से ये चल रहा था कि हम मज़ीद एक आध वूफर और भी ऐड कर सकते हैं, तो इसके ऊपर किसी किस्म का कोई लोड नहीं होगा। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। एक इसका छोटा वर्जन भी है, वो भी मेरे पास रखा हुआ है, उसके वीडियो में बहुत जल्द अपलोड करूँगा आपके साथ। हो सकता है कि वो मैं प्रोजेक्ट भी बनाऊँ उसका। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें सो that आप जो है वीडियोस वगैरह मिस ना करें मज़ीद आने वाली जो है। अगर इससे रिलेटेड कोई आपके क्वेश्चंस हैं तो वो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपको जवाब दूँ उनका। तो मिलेंगे इंशाल्लाह फिर आ, नई वीडियो में। Till then take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।